नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से School Academy में। चलिए शुरू करते हैं टॉपिक और जानते हैं नई धार्मिक परंपराएं। महान बौद्ध मत का विकास। दोस्तों चित्र चार दशमलव बाईस में आप देख रहे हैं, यह पहली सदी की बुद्ध मूर्ति है जो कि मथुरा से मिली है और इस मूर्ति की कलाकृति को आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा और इसकी नक्काशी, बनावट, इनकी मुद्राएं, सब चीज़ों को आप बारीकी से ध्यान से देखिएगा। चलिए हम टॉपिक पे चलते हैं। ईसा की प्रथम सदी के बाद बौद्ध अवधारणाओं और व्यवहार में बदलाव नजर आते हैं। ईसा की प्रथम सदी के बाद बौद्ध अवधारणाओं और व्यवहार में बदलाव नजर आते हैं। प्रारंभिक बौद्ध मत में निब्बान के लिए व्यक्तिगत प्रयास को ध्यान दीजिएगा। प्रारंभिक बौद्ध मत में निब्बान के लिए व्यक्तिगत प्रयास को विशेष महत्व दिया गया था। बुद्ध को भी एक मनुष्य समझा जाता था जिन्होंने व्यक्तिगत प्रयास से प्रबोधन और निब्बान प्राप्त किया। परंतु धीरे सॉरी दोस्तों, चूंकि खुद बुद्ध ही कहते थे कि आप अपने बारे में सोचिए, अपना भला कीजिए और आप अपना भला स्वयं कर सकते हैं और अपना भला करने के लिए आपको किसी माध्यम की ज़रूरत नहीं है। परंतु धीरे-धीरे एक मुक्तिदाता की कल्पना उभरने लगी। यह विश्वास किया जाने लगा कि वे मुक्ति दिलवा सकते थे। साथ-साथ बोधिसत्व की अवधारणा भी उभरने लगी। बोधिसत्वों को परम करुणामय जीव माना गया जो अपने सत्कार्यों से पुण्य कमाते थे, लेकिन वे इस पुण्य का प्रयोग दुनिया को दुखों में छोड़ देने के लिए और निब्बान प्राप्ति के लिए नहीं करते थे, बल्कि वे इससे दूसरों की सहायता करते थे। बुद्ध और बोधिसत्वों की मूर्तियों की पूजा इस परंपरा का एक महत्वपूर्ण अंग बन गई। चिंतन की इस नई परंपरा को महायान के नाम से जाना गया। जिन लोगों ने इन विश्वासों को अपनाया उन्होंने पुरानी परंपरा को हीनयान नाम से संबोधित किया। चलिए देखते हैं हीनयान आखिर क्या है। हीनयान या थेरवाद, हीनयान को ही थेरवाद कहते हैं। महायान के अनुयायी दूसरी बौद्ध परंपराओं के समर्थकों को हीनयान के अनुयायी कहते थे। दोस्तों यहाँ एक चीज़ मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि हीनयान पहले वाली परंपरा था, मतलब कि मूल परंपरा जो थी वो अब हीनयान कही जाने लगी और जो बाद की परंपरा विकसित हुई बौद्ध धर्म के अंतर्गत वो महायान कहलाने लगी।
तो महायान के अनुयायी दूसरी बौद्ध परंपराओं के समर्थकों को हीनयान के अनुयायी कहते थे, लेकिन पुरातन परंपरा के अनुयायी खुद को थेरवादी कहते थे। इसका मतलब है कि वे लोग जिन्होंने पुराने प्रतिष्ठित शिक्षकों, जिन्हें थेर कहते थे, के बताए रास्ते पर चलने वाले थे। पौराणिक हिंदू धर्म का उदय। दोस्तों, यही वो समय था जब और भी धर्म परंपराएं विकसित हो रही थी। मुक्तिदाता की कल्पना सिर्फ बौद्ध धर्म तक सीमित नहीं थी। हम पाते हैं कि इसी तरह के विश्वास एक अलग ढंग से उन परंपराओं में भी विकसित हो रहे थे जिन्हें आज हिंदू धर्म के नाम से जाना जाता है। इसमें वैष्णव, वह हिंदू परंपरा जिसमें विष्णु को सबसे महत्वपूर्ण देवता माना जाता है, और शैव, वह संकल्पना जिसमें शिव परमेश्वर हैं, परंपराएं शामिल हैं। इनके अंतर्गत एक विशेष देवता की पूजा को खास महत्व दिया जाता था। इस प्रकार की आराधना में उपासना और ईश्वर के बीच का रिश्ता प्रेम और समर्पण का रिश्ता माना जाता था। इसे ही भक्ति कहते हैं। चित्र चार दशमलव तेईस में आप देख रहे हैं विष्णु का बराह अवतार, जिसमें उन्हें पृथ्वी देवी को बचाते हुए दिखाया गया है, जो कि लगभग छठी सदी, जो कि कर्नाटक के एहोल से मिली है। वैष्णववाद में कई अवतारों के इर्द गिर्द पूजा पद्धतियां विकसित हुई। इस परंपरा के अंदर दस अवतारों की कल्पना की गई है। यह माना जाता था कि पापियों के बढ़ते प्रभाव के चलते जब दुनिया में अव्यवस्था और नाश की स्थिति आ जाती थी, तब विश्व की रक्षा के लिए भगवान अलग-अलग रूपों में अवतार लेते थे। संभवतः अलग-अलग अवतार देश के भिन्न-भिन्न हिस्सों में लोकप्रिय थे। इन सब स्थानीय देवताओं को विष्णु का रूप मान लेना एकीकृत धार्मिक परंपरा के निर्माण का एक महत्वपूर्ण तरीका था। कई अवतारों को मूर्तियों के रूप में दिखाया गया। दूसरे देवताओं की भी मूर्तियां बनी। शिव को उनके प्रतीक लिंग के रूप में बनाया जाता था, लेकिन उन्हें कई बार मनुष्य के रूप में भी दिखाया गया। ये सारे चित्रण देवताओं से जुड़ी हुई मिश्रित अवधारणाओं पर आधारित थे। उनकी खूबियों और प्रतीकों को उनके शिरोवस्त्र, आभूषण, आयुधों मतलब कि हथियार और हाथ में धारण किए गए अन्य शुभ अस्त्र और बैठने की शैली से इंगित किया जाता था। इन मूर्तियों को इन मूर्तियों के अंकन का मतलब समझने के लिए इतिहासकारों को इनसे जुड़ी हुई कहानियों से परिचित होना पड़ता है। कई कहानियां प्रथम सहस्त्राब्दी के मध्य से ब्राह्मणों द्वारा रचित पुराणों में पाई जाती है। इनमें बहुत से किस्से ऐसे हैं जो सैकड़ों वर्ष पहले रचे, रचने के बाद सुने सुनाए जाते रहे थे। इनमें देवी देवताओं की भी कहानियां हैं। सामान्यतः इन्हें संस्कृत श्लोकों में लिखा गया था। इन्हें ऊंची आवाज़ में पढ़ा जाता था जिसे कोई भी सुन सकता था। महिलाएं और शूद्र जिन्हें वैदिक साहित्य पढ़ने सुनने की अनुमति नहीं थी, पुराणों को सुन सकते थे। पुराणों की ज़्यादातर कहानियाँ लोगों के आपसी मेल मिलाप से विकसित हुई। पुजारी, व्यापारी और सामान्य स्त्री पुरुष एक से दूसरी जगह आते जाते हुए अपने विश्वासों और अवधारणाओं का आदान प्रदान करते थे। उदाहरण के लिए हम यह जानते हैं कि वासुदेव कृष्ण मथुरा इलाके के महत्वपूर्ण देवता थे। कई शताब्दियों के दौरान उनकी पूजा देश के दूसरे इलाकों में भी फैल गई। चित्र चार दशमलव चौबीस में आप देख रहे हैं यह महाबलीपुरम जो कि तमिलनाडु में स्थित है, में दुर्गा की एक मूर्ति को दिखाया गया है और यह मूर्ति छठी सदी से संबंधित है। चित्र को आप लोग ध्यान से देख लीजिए। चलिए हम अब आगे बढ़ते हैं। चित्र को ही इतना ध्यान से देखेंगे तो टॉपिक कब पढ़ेंगे। मंदिरों का बनाया जाना। जिस समय सांची जैसी जगहों में स्तूप अपने विकसित रूप में आ गए थे, उसी समय देवी देवताओं की मूर्तियों को रखने के लिए सबसे पहले मंदिर बनवाए गए। दोस्तों एक बार पुनः शुरू से पढ़ते हैं। जिस समय सांची जैसी जगहों में स्तूप अपने विकसित रूप में आ गए थे, उसी समय देवी देवताओं की मूर्तियों को रखने के लिए सबसे पहले मंदिर भी बनवाए गए। शुरू के मंदिर एक चौकोर कमरे के रूप में थे जिन्हें गर्भगृह कहा जाता था। इनमें एक दरवाजा होता था जिससे उपासक मूर्ति की पूजा करने के लिए भीतर प्रविष्ट हो सकता था। धीरे धीरे गर्भगृह के ऊपर एक ऊंचा ढांचा बनाया जाने लगा जिसे शिखर कहा गया। मंदिर की दीवारों पर अक्सर भित्ति चित्र उत्कीर्ण किए जाते थे। बाद के युगों में मंदिरों के स्थापत्य का काफी विकास हुआ। अब मंदिरों के साथ विशाल सभा स्थल, ऊंची दीवारें और तोरण भी जुड़ गए। जल आपूर्ति का इंतजाम भी किया जाने लगा।
चित्र चार दशमलव पच्चीस में आप देख रहे हैं एक मंदिर का चित्र इसमें दिया गया है। यह देवगढ़ जो कि उत्तर प्रदेश से संबंधित है, पाँचवीं सदी का मंदिर देवगढ़ का, उत्तर प्रदेश का देवगढ़ का एक मंदिर यहाँ दिया गया है जो कि पाँचवीं सदी से संबंधित है। आप देख सकते हैं उस समय की मंदिर कैसे होते थे और आज के मंदिर कैसे हैं, आप देख ही रहे हैं और आप तुलना करके इनका अंतर भी समझ सकते हैं। चलिए हम आगे चलते हैं। शुरू शुरू के मंदिरों की एक खास बात यह थी कि इनमें से कुछ पहाड़ियों को काटकर खोखला करके कृत्रिम गुफाओं के रूप में बनाए गए थे। कृत्रिम गुफाएं बनाने की परंपरा काफ़ी पुरानी थी। चित्र चार दशमलव सत्ताईस आप देखिए जो कि दिया गया है, बराबर बिहार की बराबर गुफाएं लगभग तीसरी सदी ईसा पूर्व की, जिन्हें पहाड़ों को खोदकर बनाया गया है। सबसे प्राचीन कृत्रिम गुफाएं ईसा पूर्व तीसरी सदी में अशोक के आदेश से आजीवक संप्रदाय के संतों के लिए बनाई गई थी। पुनः पढ़ते हैं कि सबसे प्राचीन कृत्रिम गुफाएं ईसा पूर्व तीसरी सदी में अशोक के आदेश से आजीवक संप्रदाय के संतों के लिए बनाई गई थी। यह परंपरा लगभग चरणों में विकसित होती रही। इसका सबसे विकसित रूप हमें आठवीं सदी के कैलाशनाथ, जो कि शिव का एक नाम है, के मंदिर में नजर आता है। इसमें पूरी पहाड़ी काटकर उसे मंदिर का रूप दे दिया गया था। जैसा कि चित्र चार दशमलव अट्ठाईस में आप देख रहे हैं, कैलाशनाथ मंदिर जो कि महाराष्ट्र के एलोरा में स्थित है। यह सारा ढांचा एक चट्टान को काटकर तैयार किया गया। एक ताम्रपत्र अभिलेख एलोरा के प्रमुख तक्षक द्वारा इसका निर्माण समाप्त करने के बाद उसके आश्चर्य को व्यक्त करता है, हे भगवान, यह मैंने कैसे बनाया। चलिए अगले टॉपिक पे चलते हैं और देखते हैं क्या हम सब कुछ देख समझ सकते हैं। आज तक आपको हमारे अतीत की समृद्ध दृश्य परंपराओं की एक झलक मिल चुकी है। ये परंपराएं ईंट और पत्थर से निर्मित स्थापत्य कला, मूर्तिकला और चित्रकला के रूप में सामने आई हैं। हमने पाया कि समय के बहाव में बहुत कुछ नष्ट हो गया है, लेकिन जो बचा है और संरक्षित है वह हमें इन कलाकृतियों के निर्माताओं, कलाकारों, मूर्तिकारों, राजगीरों और वास्तुकारों की दृष्टि से परिचित कराता है। लेकिन क्या हम उनके संदेश को बिना दुविधा के अपने आप समझ सकते हैं?
क्या हम कभी यह पूरी तरह से समझ पाएंगे कि जो लोग इन प्रतिकृतियों को देखते और पूजते थे उनके लिए इनका क्या महत्व था? अनजाने को समझने की कोशिश आखिर हमने कैसे की, चलिए यही देखते हैं इस टॉपिक में। यह स्मरणीय यह स्मरणीय है कि यूरोप के विद्वानों ने 19वीं सदी में जब देवी देवताओं की मूर्तियां देखीं तो वे उनकी पृष्ठभूमि और महत्व को नहीं समझ पाए। कई सिरों, हाथों वाली या मनुष्य और जानवर के रूपों वाली को मिलाकर बनाई गई मूर्तियां उन्हें विकृत लगती थी और कई बार वे घृणा से भर जाते थे। इन शुरू शुरू के विद्वानों ने ऐसी अजीबो-गरीब मूर्तियों की समझ बनाने के लिए उनकी तुलना एक ऐसी परंपरा से की जिससे वे परिचित थे। यह थी प्राचीन यूनान की कला परंपरा। हालांकि वे प्रारंभिक भारतीय मूर्ति कला को यूनान की कला से भिन्न स्तर का मानते थे। बुद्ध और बोधिसत्व की मूर्तियों की खोज से वे काफ़ी उत्साहित हुए। ऐसा इसलिए हुआ कि ये मूर्तियां यूनानी प्रतिमानों से प्रभावित थी। ये मूर्तियां ज़्यादातर तक्षशिला और पेशावर जैसे उत्तर पश्चिम के नगरों में मिली थी। इन इलाकों में ईसा से 200 साल पहले भारतीय यूनानी शासकों ने राज्य बनाए थे। इन इलाकों में ईसा से 200 साल पहले भारतीय यूनानी शासकों ने राज्य बनाए थे। ये मूर्तियां यूनानी मूर्तियों से काफ़ी मिलती जुलती थी। चूँकि ये विद्वान यूनानी परंपरा से परिचित थे, इसलिए उन्होंने इन्हें भारतीय मूर्ति कला का सर्वश्रेष्ठ नमूना माना। परिणाम स्वरूप इन विद्वानों ने इस कला को समझने के लिए एक तरीका अपनाया जो हम सब अक्सर अपनाते हैं, परिचित चीज़ों के आधार पर अपरिचित चीज़ों को समझने का पैमाना तैयार करना। चलिए अब देखते हैं, यदि लिखित और दृश्य का मेल न हो तो आखिर हम कैसे इस इतिहास को समझ सकते हैं। एक और समस्या नज़र एक और समस्या पर नज़र डालिए। हमने पाया कि किसी मूर्ति का महत्व और संदर्भ समझने के लिए कला के इतिहासकार अक्सर लिखित ग्रंथों से जानकारी इकट्ठा करते हैं। भारतीय मूर्तियों की यूनानी मूर्तियों से तुलना कर निष्कर्ष निष्कर्ष निकालने की अपेक्षा यह निश्चित ही ज़्यादा बेहतर तरीका है, लेकिन यह बहुत आसान नहीं है। इसका सबसे दिलचस्प उदाहरण है महाबलीपुरम में एक विशाल चट्टान पर उत्कीर्णित मूर्तियां। निश्चय ही चित्र चार दशमलव तीस में किसी कथा का सजीव चित्रण किया गया है, लेकिन यह कौन सी कथा है? कला इतिहासकारों ने पुराणों के साहित्य में इस कथा को पहचानने के लिए काफ़ी खोजबीन की, लेकिन उनमें काफ़ी।
मतभेद है। कुछ का मानना है कि इसमें गंगा नदी के स्वर्ग से अवतरण का चित्रण है। चट्टान की सतह के मध्य प्राकृतिक दरार शायद नदी को दिखा रही है। यह कथा महाकाव्यों और पुराणों में वर्णित है। दूसरे विद्वान मानते हैं कि यहाँ पर दिव्यास्त्र प्राप्त करने के लिए महाभारत में दी गई अर्जुन की तपस्या को दिखाया गया है। वे मूर्तियों के बीच एक साधु को केंद्र में रखे जाने की बात को महत्व देते हैं। चित्र, ये चित्र है चार दशमलव तीन जीरो अर्थात चार दशमलव तीस, महाबलीपुरम की एक मूर्ति। दोस्तों, अभी हाल फिलहाल में यहीं पर चीन के राष्ट्रपति भी पधारे थे, जिनका आवागमन स्वयं प्रधानमंत्री जी ने किया था, मोदी जी ने किया था। अंततः हमें याद रखना चाहिए कि बहुत से रीति रिवाज, धार्मिक विश्वास और व्यवहार इमारतों, मूर्तियों या चित्रकला के द्वारा स्थायी दृश्य माध्यमों के रूप में दर्ज नहीं किए गए। इनमें दिन प्रतिदिन विशिष्ट अवसरों के रीति रिवाज शामिल हैं। कई लोगों और समुदायों को चिरस्थायी विवरण रखने की जरूरत महसूस नहीं हुई हो। संभव है कि धार्मिक गतिविधियों और दार्शनिक मान्यताओं की उनकी सक्रिय परंपरा रही हो। वस्तुतः हमने इस अध्याय में जिन शानदार उदाहरणों को चुना है वे एक विशाल ज्ञान राशि की मात्र ऊपरी परत है। दोस्तों, चलिए देखते हैं कालरेखा एक, जिसमें महत्वपूर्ण धार्मिक बदलावों को एक क्रमबद्ध तरीके से दिखाया गया है। सबसे पहले हम देखते हैं 1500 से 1000 ईस्वी पूर्व के दौरान। आप पहले पढ़ ही चुके हैं कि इस दौरान प्रारंभिक वैदिक परंपराएं पनपी। फिर इसके बाद 1000 ईस्वी पूर्व से लेकर 500 ईस्वी पूर्व के दौरान उत्तर वैदिक परंपराएं पनपी। लगभग छठी सदी ईस्वी पूर्व के दौरान प्रारंभिक उपनिषद, जैन धर्म और बौद्ध धर्म का उत्कर्ष हुआ। लगभग तीसरी सदी ईस्वी पूर्व में आरंभिक स्तूपों का निर्माण किया गया। लगभग दूसरी सदी ईसा पूर्व से आगे महायान बौद्ध मत का विकास हुआ। मतलब कि बौद्ध धर्म में पारंपरिक सिद्धांत के अलावा एक नई सिद्धांत विकसित हुई, उसे महायान कहा गया।
और इसी समय वैष्णववाद, शैववाद और देवी पूजन परंपराएं भी विकसित हुई। लगभग तीसरी सदी ईस्वी में जो अभी तक हमें मंदिरों के साक्ष्य मिले हैं, वो सबसे पुराने मंदिर इसी दौरान के हैं, लगभग तीसरी सदी ईस्वी के। चलिए अब नज़र डालते हैं कालरेखा दो पर। प्राचीन इमारतों और मूर्तियों की खोज और संरक्षण के महत्वपूर्ण चरण। दोस्तों 1814 में इंडियन म्यूजियम कलकत्ता की स्थापना हुई। 1834 में राम राजा लिखित essays on the architecture of the Hindus का प्रकाशन हुआ और कनिंघम ने सारनाथ के स्तूप की छानबीन की। 1835 से 1842 के दौरान जेम्स फर्गूसन ने महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्थलों का सर्वेक्षण किया। फिर अठारह सौ इक्यावन में गवर्नमेंट म्यूजियम मद्रास की स्थापना हुई। अठारह सौ चौवन में अलेक्जेंडर कनिंघम ने भिलसा टोप्स लिखी, जो सांची पर लिखी गई सबसे आरंभिक पुस्तकों में से एक है। क्वेश्चन इससे पूछा जा सकता है दोस्तों कि भिलसा टोप्स क्या है, किससे संबंधित है, किसने लिखा। 1878 में राजेंद्र लाल मित्र की पुस्तक Buddha Gaya the heritage of Shakyamuni का प्रकाशन हुआ और 1880 में एच एच कोल को प्राचीन इमारतों का संग्रहाध्यक्ष बनाया गया। 1888 में ट्रेजर ट्रोव एक्ट का बनाया जाना, इसके अनुसार सरकार पुरातात्विक महत्व की किसी भी चीज़ को हस्तगत कर सकती थी। फिर बीसवीं सदी में चलते हैं और देखते हैं 1914 में क्या हुआ। जॉन मार्शल और अल्फ्रेड फूसे की द मॉन्यूमेंट्स ऑफ सांची पुस्तक का प्रकाशन हुआ और 1923 में जॉन मार्शल की पुस्तक कंजर्वेशन मैनुअल का प्रकाशन हुआ। 1955 में प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली की नींव डाली। उन्नीस सौ नवासी में सांची को एक विश्व कला का स्थान घोषित किया गया, मतलब कि विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया उन्नीस सौ नवासी में सांची के स्तूप को। दोस्तों इस प्रकार से यह पुस्तक जिसमें चार अध्याय थे आज ख़त्म हुआ।
आप लोग इसे बार बार देखिएगा, वीडियो को बार बार देखिएगा, जिससे आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। चलिए अब हम कोई दूसरी पुस्तक अध्ययन करेंगे और वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। नमस्कार।